इंसान सबसे ज्यादा रिग्रेट में कब जाता है जानते हो? जब उसे पता होता है वो अपना टाइम वेस्ट करने वाला है। दोस्तों ने थोड़ा मैकडोनल्ड्स चलने के लिए क्या बोल दिया, उन्हें मना नहीं कर पाएगा। उनका काम छोड़कर किसी ने साथ चलने को क्या कह दिया, उसे मना नहीं कर पाएगा। पता होता है कि काम कितना ज्यादा करना है, सिलेबस इतना ज्यादा पूरा करना है, यह सब जानते हुए भी कि सच में कितने कम टाइम में कितना कुछ करना है, मगर मन कहता है भाई चिल कर ले सो जाओ। लेकिन अफसोस हम उस मन को भी ना नहीं कर पाते। ये तो सिर्फ ना नहीं करने की आदत होती है ना, ये हमारा बहुत कुछ लेकर डूब जाती है, इंसान की पूरी जिंदगी झंड कर देती है। सिर्फ यह एक गलती जहां वह अपनी मर्जी के खिलाफ काम करता है, ना नहीं करता। उसे पता होता है पढ़ना है उसे भी, लेकिन अगर घूमने फिरने और टाइम पास करने का मौका मिल गया तो उसे मना नहीं कर पाता। उसे सब कुछ पता होता है कि क्या हो रहा है उसके साथ, क्यों हो रहा है और कितना बुरा हो सकता है। बावजूद इन सब के वो कुछ नहीं कर पाता, बस खाली वे सहारा और बेताब होकर बस बैठा रहता है। सब कुछ फायदा रहता है, लेकिन ना नहीं कहता। दसवीं से कोई एक ही बंदा ऐसा होता है जो मुंह पर बोल देता है कि नहीं यार मेरे से नहीं होगा, मैं नहीं करने वाला। बाकी जितने भी होते हैं ना, बस भीड़ की तरह भीड़ में सिर हिलाते रहते हैं, हमें हाँ करते रहते हैं। और ये ना सच में बहुत भारी पड़ेगा तुम्हें, मैं अभी बता रहा हूं। पता है क्या होगा इन सबसे? वो सारे लोग जिनके लिए तुम हद पार करके मदद करने जाते हो, उनका साथ देने जाते हो, एक पल में वो तुम्हें बेगाना कर देंगे। एक पल में वो तुम्हें इस बात का एहसास करा देंगे कि उन्होंने थोड़े बोला था तुम्हें वह करने को, तुमने किया, ये तुम्हारी गलती थी। ये चीजें अंदर ही अंदर एक इंसान को बहुत तोड़ती है। इंसान ना बस अपने जख्म दिखा नहीं पाता, मगर हालात कुछ ऐसे खड़े हो जाते हैं कि वह खुद की नज़रों में ही गिर जाता है। अब खुद सोचो ना, एक इंसान पहले किसके लिए जाएगा? खुद के लिए बराबर है, लेकिन रास्ते में बहुत सी तकरारें आती है। दिन शुरू होता है बड़े बड़े गोल्स बनाने से कि भाई आज ऐसा करेंगे, वैसा करेंगे, यह करना है, वह करना है, ऐसे कर करके ना जाने हम कितनी प्लानिंग कर लेते हैं। लेकिन फिर जैसे जैसे दिन जलता है ना, इंसान की ज़िंदगी में आने लगते हैं बहाने, वह बहाने जिन्हें वह ना नहीं कर पाता, वह बहाने जिनसे वह पीछा नहीं जुड़ा पाता। ज़रूरी नहीं कि हर बार तुम्हें डिस्ट्रैक्ट करने के लिए बाहर से ही लोग आएंगे, बल्कि कई दफ़ा तुम्हारा मन ही तुम्हें भटकाना चाहेगा और उस वक्त के लिए तुम्हें अपनी उस मन को भी ना कहना सीखना होगा। अब बहुत सिंपल है यार, देखो भाई, या तो आज ना कहकर दो मिनट के लिए दिल भारी कर लो, या फिर तसल्ली के लिए किसी और की कुर्सी अपनी बर्बादी के लिए हाँ कहो और फिर बोलते रहो। देखो, लाइफ अगर इतनी ही सॉर्टेड होती तो फिर बहुत ही क्या होती। इंसान को ना बोलना सीखना पड़ता है।